हाई गाईज मैं प्रियंका आपका वेलकम करती हूँ मेरे चैनल प्रियंका स्टार आइडिया में अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो इसको लाइक करना और सब्सक्राइब करना ना वूले आज हम बनाएंगे एग रोल तो एग रोल के लिए सबसे पहले मैंने खीरा लिया इसको पतले-पतले साइज में कट कर लिया है एक प्याज लिया है इसको भी पतले-पतले साइज में कट कर लिया है एक हरी मेश लिया है इसको भी मैंने बारी-बारी कट कर लिया है तेमाटो स मैंने लिया है दो बड़े चम्मच चिली सॉस लिया है मैंने एक बड़ा चम्मच नमक हमें स्वाद अनुसा चाहिए और चाट पंसाला लिया है अधी छोटी चम्मच और यह अंडे ले लिये मैंने एग रोल बनाने के लिए तो सबसे पहले हम मैदा लेंगे यह 800 ग्राम मेरा मैदा है और इसमें दो चम्मच तेल डाले गा और पानी से इसे गूलदेंगे तो इसमें सबसे पहले हम नमक नमक डाल लेंगे सुदानुसा नमक डाल लीजेगा आप और इसमें अब हम तेल डालेंगी जो टमच तेल डालेंग है इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद Music ठो तेल ऊपर से लगा लिए आप देख रहे हैं तो अब इसको हम ढग के एक साइड में रख देंगे 5 मिनट के लिए तो यह पांच मिनट हो चुका है अब मैं इसकी लूईयां बदाना शुरू कर रहे हूँ अब इसको हम बेलेंगे इसको पत्ला पत्ला बेल लेंगे हम यह एक बेल लिया है यह मेरा दूसरा रोटी तयार हो चुका है अब तवा चड़ा लिया है गरम हो गया तवा मेरा इस पे तेल डाल के हम इसमें रोटी डाल देंगे यह मैदा है तो इसको हमें अच्छे से पकाना है तो धीमियाच पे यह पकाईएगा, फ्लेम को एकदम लो रखेगा, यह अंदर से पुरा को को यह देखे, एक साइड से हो चुका है, अब दूसरे साइड से भी हो गया, यह दूनों साइड से पक चुकिए रोटी हमारी, तो इसको एक साइड में रख लेंगे, अब यह दो अंडे मैंने इसमें डा इसमें नमक डाल लीजेगा आप वो मैं दिखाना भूल गई आपको तो तवा गरम हो चुका है इसमें थोड़ा तेल डालेंगे फैला लीजे इसको अब हम इसमें अंडा डालेंगे इसको फैला लीजे तो या देख रहें हैं आप इसपर हम रोटी डालेंगे एक मिनित के बाद ही आप इसपर रोटी डालेगा कwegen अडा नीचे से थोड़ा पक जाएं अंडा नीचे से थोड़ा कुक हो जाएं तो इसको पूरा फैला लेंगेर रोटी इसको पलट लेंगे अब हम नीचे से भी थोड़ा इसको पकाएंगे तो यह हमारा रेडी है दोनों तरफ से पक चुका है और यह रोटी हमारे अंडे में चिपक गई है यह देख रहें अब हम इसको निकाल लेंगे मैं निकाल लिया अब इसी तरीके से मैं एक अंडे का एगरोल बनाओंगी तो अब मैं एक अंडे का यह मैंने एक अंडा डाल लिया है यह सिंगल है इसको हम बच्चों को खिला सकते हैं इसको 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 अब मैं रोटी डाल दूँगी अब इस पे थोड़ा तेल लगा लेंगे हम और नीचे से हमारा अंडा लगभग पक गया है अब हम इसको पलट लेंगे ये दिखें इस पे चिपग चुका है प्रोटी पे अंडा हमारा तो इसको थोड़ी देर और हम पकाएंगे ये दोनों तोसे सिख चुके हैं अब हम इसको निकाल लेंगे आप चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं ये जो खीरा मैंने कट किया था इसके ओपर डाल लेंगे और पैयास डाल लिया है मैंने अरिमेशी डाल लिजिए आप जितना आपको तीखा पसंद एक इसाब पसंद करते हैं चाट मसाला डाल लिए हैं वैंने आप ये चिली सॉस है अगर आपको नहीं पसंद eller चिली सॉस टॉप में डालिएगा टेमाटो सॉस भी डाल लेंगे, जितना आपको पसंद है, इस क्वांटिटी से आप डालिएगा, अब इसको हम अच्छे से मोड लेंगे, इसको पकड़ने के लिए और इसको बंद करने के लिए ये मैं अल्मूनियन फॉइल लगा रही हूँ, आप पेपर भी लगा सकते हैं, कि मैंने बंद कर दिया, आप इसको पकड़ के आराम से खा सकते हैं, इसी तरीके से मैं जो सिंगल एग रोल था, जो एक अंडे से बनाया था, उसको भी इसी तरीके से हम स्टफिंग कर लेंगे, आप चाहें, अगर ये बच्चों को दे रहे हैं, तो इसमें आप मिर्चे अ ये नमक डालिया मैंने, ये रेडी हो गया, हमारा सिंगल वाला भी रेडी है, इसको भी उसी तरीके से अलमुनिन फॉइल लगा लेंगे हम, कि इसको बच्चे पकड़ के अच्छे से खा सकें, बड़े बच्चे क्योंकि ये गरम है, तो इसको पकड़ के इजीली खा पाए तो ये दोनों रेडी है, तो तयार है हमारा एग रोल, मैंने एक डबल एक से बनाया है और एक सिंगल एक से बनाया है, अगर ये मेरी रेसिपी आपको पसंद आती है, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना नाम पूलिए